इटारसी से छीनेगी दक्षिण भारत जाने वाली पांच गाड़ियां, जबलपुर से गोंदिया होकर चलाने की तैयारी। इस खबर का यही मतलब है कि बहुत जल्दी जबलपुर गोंदिया के बीच ट्रेन सेवा शुरू होने वाली है। जैसे ही Jabalpur Gondia broad gauge परियोजना का काम पूरा हो जाएगा, इसी के बाद बहुत सारी ट्रेन्स जो इटारसी होकर दक्षिण भारत की तरफ जाती थी वो अब जबलपुर गोंदिया के रास्ते दक्षिण भारत की तरफ जाएंगी। जबलपुर गोंदिया रेलवे ट्रैक शुरू होने से जबलपुर से दक्षिण भारत की दूरी करीब 260 किलोमीटर कम हो जाएगी। दूरी कम होने से यात्रियों का समय बचेगा, लगभग छः घंटे की बचत होगी। साथ ही किराया भी कम होगा और रेलवे से दक्षिण प्रांत को बुक होने वाली माल भाड़े की दरें में भी कमी होगी। हाल ही में 22 अगस्त को bhimalgondi bhandurkund के बीच सीआरएस ट्रायल्स सक्सेसफुली कंप्लीट किए जा चुके हैं, जिसके बाद रेलवे मिनिस्टर पीयूष गोयल जी ने ट्वीट करके इसके बारे में जानकारी दी। वो लिखते हैं, नागपुर से छिंदवाड़ा रेलवे लाइन का पूरा हुआ विद्युतीकरण। अब इस रूट पर ट्रेनों को रोककर इंजन बदलने जैसी बाधाओं से मुक्ति मिलेगी व ट्रेन की रफ्तार भी बढ़ेगी। इसके बाद 23 अगस्त को लमता Nainpur के बीच सीआरएस ट्रायल्स सक्सेसफुली कंप्लीट किए गए। अब बस Lamta Samnapur, Chhindwara nainpur Mandla fort और इटवारी नगबीर जंक्शन के बीच गेज कन्वर्जन और इलेक्ट्रिफिकेशन काम बाकी है। आज मैं आपको इसके बारे में ताज़ा जानकारी देने वाला हूँ। इसी के साथ कुछ स्टेशनों की आज मैं आपको तस्वीरें दिखाने वाला हूँ, जिससे कि आपको ये पता चल जाएगा कि कितना काम हो चुका है। उसके बाद मैं आपको ये भी बताऊंगा कि कौन-कौन सी ट्रेन्स हैं जिनको वाया जबलपुर गोंदिया चलाया जा सकता है। ट्रेनों के रूट बदलने से जहां इटारसी स्टेशन पर ट्रेनों की संख्या घटेगी, वहीं इनसे मिलने वाला यात्री भाड़ा, माल भाड़ा और केटरिंग कारोबार भी प्रभावित होगा। बड़ा नुकसान मौजूदा रूट के यात्रियों को होगा, जिन्हें अब इन ट्रेनों की सुविधा नहीं मिलेगी। साथ ही आशंका ये भी है कि इलाहाबाद से इटारसी होकर दक्षिण जाने वाली अन्य ट्रेनों को भी भविष्य में नए रूट से चलाया जाएगा। शुरुआत में मैं आपको इस पूरे सेक्शन के मौजूदा गेज कन्वर्जन का स्टेटस बताऊंगा। उसके बाद मैं आपको यहाँ के लेटेस्ट UpDates के बारे में बताऊंगा, जिसके बाद हम ये पता करने की कोशिश करेंगे कि क्या सितंबर के अंत तक गेज कन्वर्जन काम पूरा हो सकता है या नहीं।
अच्छा सुनो, सब्सक्राइब करते वक्त घंटी बजा देना ताकि प्लेटफॉर्म पे आने वाली नई ट्रेन मिस ना हो।
आप सबको पता होगा कि 2019 में जबलपुर Nainpur के बीच गेज कन्वर्जन काम पूरा कर लिया गया था। पांच चरणों में इस रूट में गेज कन्वर्जन के साथ इलेक्ट्रिफिकेशन काम पूरा किया गया था। इसी के साथ गोंडिया से लेकर बालाघाट समनापुर तक गेज कन्वर्जन काम बहुत पहले ही कर लिया गया है और Nainpur लमता यहाँ पे भी गेज कन्वर्जन काम कर लिया गया है। जो काम बचा है वो है समनापुर लमता के बीच। 25 किलोमीटर का ये पूरा सेक्शन है और यहाँ पे अभी तक ट्रैक बिछाने का काम पूरा हो चुका है। बस इस रूट पर मौजूदा स्टेशंस का निर्माण कार्य शेष रह गया है। जैसा कि आप देख सकते हो, Lamta railway station में इलेक्ट्रिफिकेशन काम पूरा हो गया है। एकदम नया रेलवे स्टेशन लग रहा है, बहुत सुंदर, बहुत स्वच्छ। दूसरी तस्वीर है पादरीगंज रेलवे स्टेशन की। जैसा कि आप देख सकते हो कि स्टेशन बिल्डिंग तैयार हो गया है और पीछे अगर आप देख सकते हो तो वहाँ पे इलेक्ट्रिफिकेशन काम भी पूरा कर लिया गया है। इसी तस्वीर में आप साफ-साफ देख सकते हो कि स्टेशन का प्लेटफॉर्म एकदम नया और सुंदर लग रहा है। लमता से समानपुर के बीच ट्रैक बिछाने का काम पूरा हो गया है। अक्टूबर स्टार्टिंग में या फिर सितंबर एंड में यहाँ सीआरएस ट्रायल्स हो सकते हैं। इलेक्ट्रिफिकेशन काम अभी बाकी है और सीआरएस होने के एक महीने बाद इलेक्ट्रिफिकेशन काम भी पूरा कर लिया जाएगा। जहाँ तक बात रही नागपुर छिंदवाड़ा सेक्शन की, तो हाल ही में ये रूट भी पूरी तरह से इलेक्ट्रीफाइड हो गया है और बहुत पहले ही गेज कन्वर्जन काम पूरा हो गया था। यहाँ पे सिर्फ bhimalgondi bhandurkund के बीच काम बाकी था, जिसे हाल ही में पूरा कर लिया गया है और सीआरएस ट्रायल्स भी सक्सेसफुली हो चुके हैं। जब सभी ट्रेन्स चलना शुरू हो जाएगी तब नागपुर पैसेंजर इस रूट पर चलाई जा सकती है। अब बात करते हैं नैनपुर मंडला फोर्ट सेक्शन के बारे में। कुछ दिनों पहले यहाँ लाइट लोको ट्रायल किया गया है। Nainpur से चिराडोंगरी के बीच 19 किलोमीटर का सेक्शन पूरी तरह से इलेक्ट्रीफाइड है। बस चिराडोंगरी से मंडला फोर्ट तक इलेक्ट्रिफिकेशन काम बाकी है। जब पूरा रूट Nainpur से लेकर मंडला फोर्ट के बीच गेज कन्वर्जन काम पूरा हो जाएगा तो उसके बाद यहाँ पे भी सीआरएस ट्रायल्स हो सकते हैं। छिंदवाड़ा से लेकर Nainpur तक गेज कन्वर्जन काम अभी अपने शुरुआती दौर में है। इस रूट पर अभी सिर्फ अर्थ वर्क का काम किया जा रहा है। Nainpur से पल्लारी और पल्लारी से सिवानी के बीच लगभग सभी स्टेशन बिल्डिंग का निर्माण कार्य पूरा कर लिया गया है। सिवानी से चोरई और चोरई से छिंदवाड़ा के बीच अभी बहुत काम करना बाकी है। और जहाँ तक बात रही इटवारी नगबीर सेक्शन की, तो यहाँ पे अभी एक प्रतिशत काम भी नहीं हुआ है। इस रूट का काम कब शुरू होगा ये तो मैं आपको बता नहीं सकता, पर ये मैं आपको ज़रूर बता सकता हूँ कि हो सकता है कि छिंदवाड़ा Nainpur के गेज कन्वर्जन के बाद यहाँ पे कोई काम शुरू किया जाए।
जैसा कि मैंने आपको बताया कि सितंबर एंड तक Lamta Samnapur के बीच सीआरएस ट्रायल्स हो सकते हैं, तो फिर क्या इलेक्ट्रिफिकेशन होने के बाद ट्रेन्स चलाई जाएंगी या फिर इलेक्ट्रिफिकेशन होने से पहले ही? तो हो सकता है कि सीआरएस होने के बाद डीजल लोकोमोटिव्स के साथ यहाँ ट्रेन्स चलाई जाए और इलेक्ट्रिफिकेशन होने के बाद ट्रेन्स इलेक्ट्रिक लोकोमोटिव्स के साथ चलाई जाएंगी। ये तो तय है कि जबलपुर गोंदिया ये रूट भारतीय रेलवे के लिए बहुत इम्पॉर्टेंट रूट होने वाला है और हो सकता है और हो सकता है कि आने वाले समय में ये बिजीएस्ट रूट में से एक हो जाए और आगे जाके इस रूट का डबलिफिकेशन का काम भी किया जाए। अब उन ट्रेन्स के बारे में बात करते हैं जो पहले इटारसी से होकर दक्षिण भारत में प्रवेश करती थी। गेज कन्वर्जन के बाद ये सभी ट्रेन्स जबलपुर गोंदिया के रास्ते दक्षिण भारत की तरफ जाएंगी। Ganga Kaveri Patna Bengaluru Sanghamitra express, Ernakulam Patna express, Danapur Secunderabad express, Bagmati express Gondia होकर चलाई जा सकती है ये सभी ट्रेन्स। वीडियो को ख़त्म करने से पहले मैं वैभव जी को थैंक यू बोलना चाहता हूँ, क्योंकि सारी जानकारी उन्होंने मुझे दी है और अभी मैं अभी मैंने आप सबसे ये जानकारी शेयर की।